सब्सक्राइब करें और देखें हर मंडे एक खिला देने वाली हॉरर स्टोरी पहला इकन प्रेस करना ना भूलें हुआ क्रिस और अमांडा के साथ वो लोग इस बार बैलंटाइन्स डे मनाने के लिए अपनी गाड़ी में बैठ कर एक रोमांटिक टूरिस्ट स्पोर्ट पर जा रहे थे रास्ते में उन्हें वर्मॉंट के एक ब्रिच से होकर गुजड़ना था जिसका नाम था एमिली ब्रिच रात का समय था और क्रिस गाड़ी चला रहा था तभी उसने देखा कि रास्ते में एक लड़की अपना सर नीचे करके बैठी हुई थी क्रिस ने दूर से ही उसे देख लिया और गाड़ी रोग दी लेकिन जब उसने नीचे उतर कर देखा तो वहाँ पर कोई नहीं था उसने सोचा कि शायदी उसका वहम होगा तो उसने गाड़ी में बैठ कर अमांडा से पूछा तुमने उस लड़की को देखा क्या अब पता नहीं कहां चली गई तभी उसके एकड़म पास से एक बहुत खौफनाक आवाज आई कौन से लड़की तुम किस लड़की से मिलने गए थे क्रिस ने जैसे ही अपने बगल में देखा उसने पाया कि उसकी वाइफ की जगा एक बहुत भ्यानक चहरे वाली उच लड़की बैटी थी उसकी गर्दन पूरी मुडी हुई थी और उसके हाथ पाओं इस तरह से आपस में क्रम्बल्ड थे जैसे वो तूट गए हो उसके एक तरफ का चहरा भी छिला हुआ था और उस तरफ की आँख भी फूटी हुई थी उस लड़की ने क्रिस से पूछा तो मुझसे मिलने क्यों नहीं आये उस दिन किस से मिलने कहे थे कौन सी लड़की की बात कर रहे हो क्रिस उसे देख कर बहुत डर गया वो अपनी गाड़ी से उत्रा लेकिन अचानक उसका पैर फिसला और वो गाड़ी के दर्वाजे से टक्कर खाकर नीचे गर गया अगले दिन क्रिस की आँखे हॉस्पिटल में खुली उसके शरीर पर बहुत से स्क्रैचिस के निशान थे अमैंडा उसके पास ही बैठी हुई थी जब क्रिस ने अमैंडा से पूछा कि पिछली रात क्या हुआ था तो अमैंडा ने बताया कि क्रिस उसके बगल में बैठ कर कुछ अजीबो गरीब हरकते करने लगा वहाँ पर खड़ी नर्स बड़े ध्यान से क्रिस को देख रही थी उसने पूछा क्या आप एमिली ब्रिज से होकर जा रहे थे अमैंडा ने अपना सर हां में हिलाया तब उस नर्स ने उन्हें बताया कि वो ब्रिज हॉंटिड है और रात के समय वहाँ पर कोई नहीं जाता कहा जाता है कि काफी समय पहले एमिली नाम की एक लड़की एक लड़के से बहुत प्यार करती थी लेकिन उसके परिवार वाले उसके रिष्टे के लिए राजी नहीं हो रहे थे इसलिए एमिली ने अपने आशिक से कहा कि वो उस ब्रिज पर जाकर वहां से कूट कर अपनी जान दे देंगे और अपने प्यार को अमर कर लेंगे लेकिन जब एमिली वहां पहुची तब उसका आशिक वहां नहीं था उसने घंटो उसका इंतजार किया लेकिन उसका आशिक उससे मिलने ही नहीं आया इस गम में एमिली ने अकेले ही उस बृत से कूद कर आत्मा हत्या कर ली। उसकी लाश किसी को नहीं मिली। कहते हैं कि वो उसी नधी में कहीं डूबी हुई है। उस दिन के बाद से रात में गुजरने वाले हर इनसान से वो मिलती है और उसे एक सवाल पूछती है। किस से मि अराम करने दे। क्रिस ने अमैंडा को प्यार से कहा कि एक बार में ठीक हो जाओं तो हम फिर से अतना वैलेंटाइन सेलिब्रेट करेंगे। अमैंडा ने क्रिस को मुस्कुराते हुए देखा और वहां से चली गई। तभी क्रिस का ध्यान उपर पंखे पर गया। वहां प यह कहानी सुनेना नाम की एक लड़की की है। कुछी दिन पहले सुनेना का ब्रेक अप हुआ था। और तब से वह थोड़ी चुप-चुप सी हो गए थी। सुनेना का सारा फोकस अपने काम पर था और इसलिए वो देड़ रातों तक आफिस में काम करती रहती थी। वैलंटाइन्स डे पास आ रहा था और उसकी सारी फ्रेंड्स अपने बॉइफ्रेंड्स के साथ गोवा जाने वाले थे। पर सुनेना ने काम का बहाना करके उनको मना कर दिया। सुनेना थोड़ी उदास थी केस वैलंटाइन्स डे उसके पास कोई नहीं होगा। वैलंटाइन्स डे पर सुनेना ओफिस में ही काम कर रही थी। जब वो काम करते करते ठक गई तब वो ओफिस के नीचे एक कॉफी शॉप में जाके बैट गी। वहाँ उसके एक्स बॉइफ्रेंड जैसा दिखने वाला एक आदमी दिखा जिसके साथ उसने बाते करनी शुर काफी खुश महसूस कर रही थी। उस लड़के ने जब सुनेना से उसके घर चलने के लिए कहा तो सुनेना ने हाँ कर दिया। सुनेना जब उस लड़के के घर पहुची तो वो थोड़ी ड्रंक थी। पर उससे साफ साफ समझा रहा था कि वो घर थोड़ा अजीव हूँ उस घर में अजीव सीमहक थी जिससे सुनेना का दम घुट रहा था। फिर भी सुनेना उस लड़के पर भरोसा करके उसके साथ बेडरूम में चली गई। जैसे ही उस लड़के ने सुनेना को गरे लगाया वैसे ही सुनेना को ऐसा लगा कि उस लड़के ने उसके नेक पर बहुत जोर से काटा। सुनेना ने उसे तुरंत पीछे धक्का दिया। और धक्का देते ही उसने देखा कि उस लड़के का चेहरा पूरी तरहा से बदल चुका है। ऐसा लग रहा था कि मानो वो कोई भयानक मॉंस्टर हो। सुनेना बुरी तरह घबरा गई। जो लड़का सुनेना की तरफ आगे भड़ा और सुनेना डर की मारे विहोश हो गई। अगले दिन जब वो उठी तो महां कोई नहीं था। पूरे घर का नक्षा बदला हुआ था। वो घर धूल मिट्टी से भरा हुआ था और ऐसा लग रहा था कि जैसे उस घर में सालों से कोई नहीं है। वो तुरंट वहां से निकल कर अपनी एक फ्रेंड की घर चली गए। उस लड़के की बारे में मालूम करने पर सुनेना के होश उड़ गए। जब उसने कौफी शॉप ओनर से पूछा कि उस रात आपने मेरे साथ कोई लड़का देखा था। तो वो बोला कि नहीं हमने किस को नहीं देखा। In fact, हम तो ये सोच रहे थे कि सुनेना अकेले किसको देखकर बात कर रही है। सुनेना को एक बात सुनकर बहुत अजीव लगा। उसके बाद वो उसी क्लब में गई और क्लब मैनेजर से उसी लड़के के बारे में पूछा। तो क्लब मैनेजर ने उसे CCTV टीवी फुटेज दिखाई जिसमें उसने देखा कि उस रात वो अकेले ही नाच रही थी। जब उसने उस लड़के के बारे में और information निकाली तो उसे पता चला कि वो लड़का जो उसे coffee shop में मिला था उसे मरे हुए दो साल से जादा हो चुके थे। इस बात को सोच कर कि व वो reality में exist ही नहीं करता, वो पूरी तरह से सुन हो गई थी। और उसके गले की चोट का निशान आज तक उसे उस भयानक experience की याद दिलाता रहता है। स्टेसी को online लोगों से मिलने का concept बिल्कुल पसंद नहीं था, पर pandemic के चलते उसके पास और कोई option बचा ही नहीं। ऐसे ही एक रात अपने office का काम खतम करके स्टेसी अपने couch पर बैठे phone चला रही थी। तभी उसके phone पर Tinder की एक notification आई। You have matched with Victor. स्टेसी की profile विक्टर नाम के एक लड़के से match हो गई थी। स्टेसी ने instantly उस notification पर टैप किया और विक्टर की profile को देखने लगी। इसी दौरान स्टेसी को विक्टर से एक छोटा सा message आया। Hi! विक्टर की profile स्टेसी को काफी attractive लगी। स्टेसी ने विक्टर को बापिस reply किया और ऐसे ही text पर उनका बाते करना शुरू हो गया। स्टेसी को विक्टर की साथ हो रही conversations काफी interesting लगने लगी। करीबन एक घंटा बात करने के बाद विक्टर ने स्टेसी से पूछा, क्या तुम मेरे साथ date पर चलोगी। स्टेसी भी interested थी तो उसने भी हाँ कह दिया। इस पर विक्टर का एक और message आया। क्यों न अभी चला जाए date पर। एक्चुली रात के तीन बज रहे थे। तो स्टेसी ने मजाक समझ कर मजाक में ही उसका reply दे दिया। स्टेसी ने लिखा क्यों नहीं। लेकिन उसके बाद जो हुआ वो बिलकुल भी मजाकिया नहीं था। स्टेसी के message करते ही विटर offline हो गया। और तब ही एकदम से स्टेसी के दर्वाजे पर खटखट हुई। इतनी देर रात दर्वाजे पर खटखट सुनकर स्टेसी एकदम से शौक हो गई थी। स्टेसी ने दर्वाजे के पी स्टेसी के phone पर एक और notification आई। विक्टर का message था जिसमें उसने लिखा था तुम अपनी इस black dress में काफी अच्छी लग रही हो। ये पढ़कर स्टेसी के चहरे का रंग मानो उड़सा गया। वो घबराहट में इधर उधर देखने लगी। लेकिन वहाँ दूर दूर तक को अपने घर में वापिस आ गई। तभी विक्टर का फिर से message आया। डरो मत। मैं तो बस तुम्हारी तारीफ कर रहा था। स्टेसी को अब ये सब थोड़ा अजीब लगने लगा था। उसने विक्टर को message करके पूछा कि उसे उसकी dress का color कैसे पता चला। लेकिन विक्टर इस बात का कोई जवाब नहीं दिया। स्टेसी को ये सब बहुत shady सा लगने लगा और इसलिए उसने अपना phone off कर दिया। और couch पर ही late गई। मगर कुछी seconds बाद स्टेसी के phone पर फिर से एक notification आई। स्टेसी भुरी तरा से हम गई। क्योंकि उसने अभी अपना phone off किया था। मैंने अभी सोने की permission नहीं दिये तुम्हें। स्टेसी के पढ़ते ही स्टेसी के घर की bell जोर-जोर से बजने लगी। इतना ही नहीं। उसके घर की lights फ्लिकर होना शुरू हो गई। स्टेसी अपने कान पर हाथ रखकर दरवाजे की तरफ जा रही थी। कि एकदम से sun नाटा हो गया। और स्टेसी को फिर से एक message आया। मुझे लगता है कि शायद हम दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। विक्टर का ये message पढ़कर स्टेसी का घबराहट के मारे रोना निकल गया। और उसने विक्टर से पूछा कि आखिर विक्टर ऐसा क्यूं कर रहा है और वो आ क्या तुम भी मुझसे प्यार करती हो। ये सब पढ़कर स्टेसी की हालत और खराब हो रही थी। वो बस phone fake के रोने लगी कि तभी उसकी गर्दन पर उसे दो हात महसूस हुए जो उसका गला दबा रहे थे। तभी स्टेसी का phone एक के बाद एक आने वाली notifications की sound से बजने का गला जोर से दबा रहा था और अब उसको सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। स्टेसी की आँखों के आगे अंधेरा चाने लगा और बचने का शायद और कोई रास्ता ही नहीं बचा था। इसलिए स्टेसी ने अपनी घुटी हुई आवास से कहा और अचानक उसकी गर् मेशा मेरी ही रहोगी। चलो अब जल्दी से जाकर तयार हो जाओ। हमें बाहर भी तो जाना है। विक्टर के फोन पर आते मेसेजिस से स्टेसी की सांस से और तेज होने लगी थी। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसके साथ ये सब क्या हो रहा है। स्टेसी अब इतनी जादा सहम चुकी थी कि वो विक्टर की सारी बातें मानने लगी। विक्टर की विशेस को मना करने पर शायद उसकी जान को खतरा था। इसलिए वो विक्टर के कहने पर तयार होने अंदर अपने रूम में चली गई। और उसने तभी छुपके से टेक्स्ट मेसेज की थू अपनी फ्रेंड सोफिया को सब कुछ बता दिया। जब स्टेसी अपने कपड़े चेंज कर रही थी तो विक्टर का फिर से एक मेसेज आया। उसमें लिखा था। बेबी अपने सारे कपड़े उतारो ना। यह देखकर स्टेसी बहुत जादा डर गई। पहले तो वो अप बहुत तेज रोना चूट गया। और उसने फ्रस्ट्रेशन में अपना फोन जमीन पर फेका। उसका फोन अब जमीन पर गिर कर तूट चुका था। स्टेसी बेहट डरी हुई सोफे पर बैठी। सोफी के आने का वेट करने लगी। करीबन पांच मिनिट के बाद ही स्टे से कोई भी दिखाई नहीं दिया। स्टेसी और जादा सेहम गई और तभी उसके तूटे फोन के स्पीकर से एक अवाज आई। बेबी तुम मेरे प्यार से नहीं भाग सकती। लेकिन तुम जो कर रही हो उसके लिए तुम्हें सजा मिलेगी। इतना कहने के बाद वो वाज बंध हो गई। स्टेसी को बहुत दर लग रहा था कि तभी फिर से एक काला साया उसकी तरफ आया और उसका गला दबाने लगा। लेकिन उसी वक्त सोफिया भी उसके घर पहुच गई थी और वो घर के खुले दर्वाजे से अंदर आ गई। उसने देखा कि स्टेसी बाद स्टेसी के साथ हो रही अजीब घटनाएं बंध हो गई थी। अगली सुभा स्टेसी ने पुलिस को अपने साथ हुई घटना सुनाई। जब पुलिस ने टिंडर के रिकॉर्ड चेक किये तो पुलिस को वहां स्टेसी के फोन वाले विक्टर का कोई नामों निशान ह स्टेसी नहीं मिला। स्टेसी को हर कोई यही समझाने लगा कि शायद ये सब उसके मन का वहम था। पर सिर्फ स्टेसी जानती थी कि जो कुछ भी उस रात उसके साथ हुआ। वो सब सच था। स्टेसी अब थेरेपी में है। उसके मन का डर नजाने कब निकलेगा। उन पर विक्टर नाम फिर से ना दिखे। फेबरी का महीना यंग्स्टर्स के लिए जादा ही स्पेशल होता है। क्योंकि इसी महीने 14 फेबरी को बैलिंटाइन्स डे मनाया जाता है। इस दिन लोग अपने पार्टनर्स के साथ अपने प्यार को सेलिबरेट करते हैं या फ अपनी भी अपने एक लोटे प्यार के साथ वैलिंटाइन्स प्लान बना रही थी। किताबें अपनी को बुक्स पढ़ने का बहुत ही जादा शौक था। उसके घर का कबर्ड बुक्स से भरा रहता था। बच्पन से ही अपनी अकैडमिक्स में बहुत अच्छी थी। पर से सोशलाइज करना पसंद नहीं था। वो नेचर से थोड़ी शाय और इंट्रोवर्ट किसम की थी। अपनी ने डिसाइड किया था कि वो वैलंटाइन्स डे पर अपने घर के पास वाली पब्लिक लाइबरी से कुछ बुक्स इशू करवा लेगी। बुक्स के बारे में सो गूमते गूमते वो रुमैंस नॉवल्स के सेक्शन में पहुच गई। बुक्स के बीच में खोई हुई अबनी को अचानक से अपने पीछे किसी लड़के की घहरी सी अवाज आई। अबनी। वो वाज अबनी को ही पुकार रही थी। अबनी ने पलट कर देखा तो उसे क किताब दिखी। उस किताब की हालत बहुत ही खस्ता थी। उस पर बहुत धूल जमी हुई थी और अबनी उसका टाइटल भी धंक से नहीं पढ़ पा रही थी। धूल हटाने के लिए अबनी ने उस किताब पर जोर से फूक मारी। तब उसे उस किताब का टाइटल अबनी को वो बुक वैलेंटाइन्स डे के लिए एकदम पॉफेक्ट लगी इसलिए उसने उस किताब को घर ले जाने का डिसाइड किया लाइब्रेरी के इशू काउंटर पर बुक इशू करते समय अबनी की नजर इशू डेट के स्टैम्स पर गई वहाँ उसे दिखा कि उस दिन से पहले ये किताब सिर्फ एक ही बार इशू की गई थी और वो भी 1992 यानि पूरे 30 साल पहले अबनी को वो किताब अब बहुर स्पेशल लगने लगी थी वैलिंटाइन्स डे की शाम को अबनी घर पर अखीली थी उसके पेरिंट्स डिनर के लिए बाहर गए हुए थे अबनी ने अपने लिए एक कप कॉफी बनाई और अपने रूम में जाकर उसने अपनी नई बुक्स को पढ़ना शुरू किया वो बुक सैम नाम के एक लड़के के बारे में थी जिसे एक लड़की एना से प्यार हो जाता है और एना भी उसे प्यार करने लगती है अबनी को वो बुक बहुत इंट्रिस्टिंग लगने लगी वो इस किताब को पढ़ते पढ़ते मानो उसमें खोस ही गई थी लेकिन तब ही उस किताब में एक लाइन आई जहां सैम एना का हाथ पकड़ता है इस लाइन को पढ़ते ही अबनी को महसूस हुआ कि उसके लेफ्ट हैंड को किसी ने चुआ एना ने जटके से अपने बाई ओर देखा तो वहाँ पर एक लड़का बैठा हुआ था जिसके बाल उसकी आँखों पर गिर रहे थे अबनी उसे देखकर चौक उठी वो लड़का मुस्कुराया और उसने अबनी से कहा हाई अना घबराओ मत मैं सैम हूँ ये सुनते ही अबनी की चीख निकल गई उसके सामने बुक का एक क्यारेक्टर बैठा हुआ था वो डर कर बेट से उठ गई और कमरे से बाहर जाने लगी कि तभी सैम अजीब तरीके से रोने लगा और कहने लगा अना तुम मुझे छोड़कर मत जाओ अबनी ने डरी हुई अवाज में बोला कि उसका नाम अबनी है और वो एना नहीं है सैम ने फिर से एक अजीब ढंग से कहा नहीं तुम्हारी आखें बिलकुल एना जैसी है तुम ही एना हो मेरी एना इतना कहे कर सैम अजीब तरीके से हसने लगा अब चीजें अबनी के कंट्रोल से बाहर जाने लगी थी उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे वो कमरे से बाहर चली गई और उसने बाहर से कमरा बंद कर लिया कुछ देर तक दरवाजे को जोर-जोर से पीठने की आवाजे आई लेकिन फिर सब शान्त हो गया अबनी को घबराहट हो रही थी और वो ड्रॉइंग रूम में बैटकर अपने पेरेंट्स का वेट करने लेगी जब उसके पेरेंट्स घर वापिस आए तो उसकी जान में जान आई अबनी ने उसके बाद जब अपना रूम का दर्वाजा खोला तो वहाँ कोई नहीं था किसी को भी वहाँ ना पाकर अबनी ने अपने पेरेंट्स से कुछ नहीं बोला उसे लगा कि शायद उस बुक को पढ़ते पढ़ते उसका दिमाग खराब हो गया है इसलिए वो रात होते ही सोने चली गई लेकिन उसके बहुत कोशिश करने के बाद भी उसे नीन नहीं आ रही थी तभी उसे फिर से ऐसा लगा जैसे वो किताब उसे बुला रही हो वो उसके पास गई और किताब को फिर से पढ़ने लगी पढ़ते पढ़ते वो किताब के आखरी चैप्टर पर आ पहुची लास्ट चैप्टर का टाइटल था सैम्स डेथ उस चैप्टर में लिखा था कि आना सैम के साथ रिलेशन में होने के बावजूद उसे चीट कर रही थी सैम को जब ये सब पता लगा तो वो इतने गुसे में आ गया कि वो पागल हो उठा उसने आयना कि घर जाकर उसे मारने का प्लैन बनाया एक राज जब आयना अपने कमरे में बैठी एक किताब पढ़ रही थी तो सैम उसके बैठ के नीचे छुपा उसे मारने का इंतजार कर रहा था इसके बाद किताब में आगे पेजेज ही नहीं थे शायद किसी ने वो पेजेज फार दिये थे ये सब पढ़ते ही अपनी को फिर से बहुत जोर से ड़ लगने लगा वो भी देर रात में किताब पढ़ रही थी और उसे ड़ लगने लगा कि सैम शायद उसके बेट के नीचे ना हो उसने वुक अपने एक हाथ में उठाई और डरते डरते दूसरी हाथ से बेट की चदर उठा कर देखा तैंक्फुली बेट के नीचे कोई नहीं था लेकिन अपनी के ठीक पीछे सैम एक बड़ा सा चाहू लिए खड़ा था अपनी जैसे ही पीछे मुड़ी उसने सैम का भयानक चहरा देखा उसका मुँ काला पड़ चुका था और उसके दात नुकीले हो गए थे यह देखकर अपनी जोर से चिला पड़ी और उसने वो बुक सैम के चहरे पर फेकी और वो वहाँ से भाग कर अपने कमरे से बहार आ गई उसकी चीक सुनते हुए उसके मॉम डाट भी जाग गए और वहाँ आ गए अपनी इतनी जोर से रो रही थी कि वो कुछ बोल ही नहीं पाई बस उसने अपने कमरे की तरफ इशारा किया अपनी की मॉम उसके रूम में गई लेकिन वहाँ कोई नहीं था पर रूम में आते ही उनकी नजर नीचे फर्ष पर पड़ी उस बुक पर गई और उनके पेरो तले जमीन खिसक गई उस बुक के अंदर एक चाकू घुसा हुआ था और उस बुक में से खून निकल रहा था अपनी के पेरेंट्स ने तुरंट पुलिस को इंफॉर्म किया पुलिस ने वहाँ आकर उनका पूरा घर और आसपास का पूरा इलाका चान मारा लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिला उस बुक को उन्होंने अपनी कस्टडी में ले लिया और वहाँ से चले गए उस दिन के बाद से अबनी को सैम फिर कभी नहीं दिखा ना ही कभी उसे उस किताब के बारे में पता चला ये कहानी हमें खुद अवनी ने भेजी है आप भी हमें अपने साथ हुई हॉरर स्टोरीज भेज सकते हैं खूनी स्टोरीज अट धरेट जीमेल डाट कॉम पर और हाँ हमारा चैनल खूनी मंडे सब्सक्राइब करना मत भूलना